नमस्कार दोस्तों, पिछले पार्ट में हमने देखा था कि किस प्रकार से गफूर अपने घर पर आता है, उसे बहुत भूख और प्यास लगी होती है। वह अपनी बेटी से पूछता है कि क्या पानी है घर पे, तो उसकी बेटी कोई जवाब नहीं देती। तो देखते हैं आगे क्या उसका रिएक्शन होता है, क्या उसकी प्रतिक्रिया होती है। अमीना रिमेन्ड स्टैंडिंग, जो अमीना है वो खड़ी रही, विद बाउड हेड, अपने सिर को झुकाकर, एज बिफोर, पहले ही की तरह। गफूर ने जब पूछा कि पानी है क्या, तो उसने कोई जवाब नहीं दिया। रियलाइजिंग, महसूस करते हुए, that there was no not even a drop, कि शायद कोई भी बूंद नहीं है वाटर, पानी की, इन द हाउस, उस घर में। ही लॉस्ट, उसने खो दिया, his self control, अपना आपा। जब गफूर को ये क्लियर हो गया कि घर में कोई पानी की बूंद भी नहीं है, तो उसने अपना आपा खो दिया। आपे का तात्पर्य अपना आत्मनियंत्रण खो दिया। रशिंग एट हर, अपनी बेटी की तरफ दौड़ते हुए, ही स्लैप्ड हर, उसने उसे एक थप्पड़ मार दिया, फेस नॉइजली, उसके चेहरे पर जोर से, और उसके गाल पर जाकर उसने एक थप्पड़ उसे लगा दिया। रेस्ड गर्ल, कमबख्त लड़की, बेशर्म लड़की, व्हाट डू यू डू, तुम क्या करती हो, ऑल डे, सारा दिन घर पर रहकर। और अपनी बेटी से कहता है कि तुम सारा दिन यहाँ घर पर बैठी बैठी क्या करती हो। सो मैनी पीपल डाई, रोजाना कितने सारे लोग मरते हैं। वाई डोंट यू, तुम क्यों नहीं मर जाती। तो उसने जब पानी उसके लिए नहीं दिया तो उसने कहा कि तुम क्यों नहीं मर जाती, रोजाना कितने लोग मरते हैं। द गर्ल, उसकी बेटी ने, did not utter a word, कोई शब्द नहीं कहा। सी टुक, उसने उठा लिया, द एम्प्टी अर्दन पिचर, वह मिट्टी का घड़ा, एंड वेंट आउट, और बाहर चली गई, इनटू द आफ्टरनून, उसी दोपहर में, सन, जो कि सूर्य चमक रहा था, एक्स क्वाइटली, बिल्कुल चुपचाप, वाइपिंग हर साइलेंट टीयर्स, अपने शांत आंसुओं को पोंछते हुए। और जब उसके पिता ने उसे झांफड़ लगाई, थप्पड़ मार दिया, तो वह चुपचाप अपने घर से निकली उस मिट्टी के घड़े को लेकर और अपने आंसुओं को पोंछते हुए पानी लेने के लिए चली जाती है। द मोमेंट, उस क्षण, she was out of sight, जब वो नज़र से बाहर चली गई थी, ओझल हो गई थी, हर फादर, उसका जो पिता था, वाज ओवरवेल्म्ड, बहुत ज़्यादा प्रभावित हो गया, भर गया, विद रिमोर्स, पश्चाताप से, क्योंकि उसने अपनी बेटी को थप्पड़ मार दिया था, वो इस बात से बहुत दुखी हो गया। ही अलोन न्यू, क्योंकि उस गफूर को ही पता था, how he had brought up, कि उसने कैसे पाला था, दैट मदरलेस गर्ल, उस माँ से हीन लड़की को। तो वो जो अमीना थी, गफूर की बेटी, उस गफूर की पत्नी या फिर अमीना की जो माँ है वो पहले ही मर चुकी थी और गफूर ने उसे अकेले ही पाला था। ही न्यू, गफूर जानता था, दैट दिस अफेक्शनेट, कि ये जो उसकी स्नेहपूर्ण, ड्यूटीफुल और कार्य के प्रति समर्पित, क्वाइट डॉटर, जो शांत रहने वाली जो लड़की है, Of his was not to blame, जिसके लिए उसे दोष भी नहीं दिया जा सकता। गफूर को ये पता था कि यदि घर में पानी नहीं है तो इसमें उसकी बेटी की कोई गलती नहीं है। वह अपनी बेटी को बिल्कुल स्नेहपूर्ण दृष्टि से समझता था और उसको वह कर्तव्य परायण समझता था जो अपने काम को करती थी और एक शांत प्रवृत्ति की लड़की उसे समझता था। They had never had, उनके पास कभी भी नहीं रहा, इनफ इतना पर्याप्त, टू ईट जिससे वो खा सके। इवन वाइल उस समय भी, देयर लिटिल स्टोर जब उनका छोटा सा जो संग्रह था, ऑफ राइस लास्टेड जब क्या हो गया, खत्म। तो जब उनके पास चावल भी थे उस समय भी उन्होंने अपने पेट भर के कभी क्या नहीं किया, खाना नहीं खाया। It was impossible, ये बिल्कुल असंभव था, टू ईट खाना, थ्री टाइम्स तीन दिन, तीन टाइम ए डे एक दिन में, और एक दिन में तीन समय खाना खाना उनके लिए बिल्कुल स्वप्न जैसा था, असंभव था। नॉर वाज ही अनअवेयर, और ऐसा भी नहीं था कि गफूर को पता नहीं था, ऑफ the reason इस कारण का, for the absence of water कि घर में पानी क्यों नहीं है। ऐसी कोई बात नहीं थी कि गफूर को यह पता नहीं था कि घर में पानी क्यों नहीं है। इसका तात्पर्य गफूर को यह पहले से पता था कि घर में यदि पानी नहीं है तो उसका क्या कारण हो सकता है। Two of the three tanks in the village, गांव में जो तीन तालाब थे उनमें से जो दो तालाब हैं हैड ऑल ड्राइड अप, पहले ही क्या हो चुके हैं, सूख चुके हैं। तो गांव में तीन तालाब थे, तीन तालाबों में से एक तालाब सूख चुका था। The little water, वो थोड़ा सा पानी, that there was जो वहाँ था, still in the private tank, वो अभी भी उस व्यक्तिगत उस तालाब में था, ऑफ शिबू बाबू जो किसका था, शिबू बाबू का, was not for the public, और उस शिबू बाबू ने ये कह रखा था कि उस तालाब से कोई भी पानी नहीं भरेगा। तो तीन तालाबों में से दो तो सूख चुके थे, एक तालाब जो था वो एक व्यक्ति विशेष का था, साहूकार का था, जिसका नाम शिबू बाबू था, और उसने किसी को पानी लेने से वहां से मना कर रखा था। ए फ्यू हॉल्स, कुछ गड्ढे, हैड बीन डग, खोदे गए थे, at the bottom of the other tanks, दूसरे जो तालाब थे उनके तल के पास में। But there was such crowding, लेकिन वहाँ पर भी इतनी भीड़ रहती थी, एंड जॉस्टलिंग, और इतना धक्का मुक्की रहती थी, फॉर द लिटिल वाटर, उस थोड़े से पानी के लिए, that this chat chit of girl, की ये जो नन्ही सी लड़की है, could not even approach them, वो उन तक या उस पानी तक क्या नहीं कर सकती थी, पहुंच भी नहीं सकती थी। तो वो जो तालाब थे उनके पास में गड्ढा खोदा गया था जिससे कि पानी पिया जा सके, लेकिन वो बेचारी छोटी सी लड़की उन बड़े लोगों के सामने, धक्का मुक्की के सामने या फिर लड़ाई झगड़े के सामने क्या नहीं कर पाती थी, इतना पानी भरकर नहीं ला पाती थी, क्योंकि लोगों के धक्के से वो दूर गिर जाती थी या पीछे हट जाती थी।
सी स्टूड, वो खड़ी रहती थी फॉर आवर्स ऑन, कई घंटों तक वहाँ पर, एंड आफ्टर मच बेगिंग, और जब वो लोगों से भीख मांगती थी, निवेदन करती थी, if somebody took pity on her, यदि कोई व्यक्ति उस पर दया कर देता था, सी रिटर्न्ड होम, वो घर पर आ जाती थी विद लिटिल वाटर, थोड़े बहुत पानी के साथ। तो पहली बात तो वहाँ पर इतने ज़्यादा लोग रहते थे कि वो पानी ही नहीं भर पाती थी। वो लोगों से निवेदन करती थी कि मुझे भी पानी भरने दो। यदि कोई व्यक्ति उस पर दया कर देता था और उसका पानी भरने के लिए उसे टाइम दे देता था, समय दे देता था, तो वह थोड़ा बहुत पानी लेकर अपने घर पर आ जाती थी। ही न्यू ऑल दिस, वो जो गफूर था, अमीना का पिता, वो ये सब बातें समझता था, जानता था। परहैप्स शायद, देयर वाज नो वाटर, वहाँ पर पानी नहीं था टुडे आज, और या तो नोबडी हैड फाउंड टाइम, या फिर किसी को समय नहीं मिला होगा to take pity on her, उसके ऊपर दया दिखाने का। यदि हो सकता है कि या तो उस गड्ढे में ही, कुएँ में ही पानी नहीं हो, या फिर किसी ने उसके ऊपर इतनी दया नहीं दिखाई कि उसे पानी भरने दिया जाए। समथिंग ऑफ द शॉर्ट, ऐसा ही कोई कार्य मस्ट हैव हैपन्ड, शायद हुआ होगा, ऐसा ही कोई कार्य हुआ होगा, अदरवाइज तो घर में निश्चित रूप से पानी मिलता। ही थॉट, गफूर ने ऐसा सोचा, एंड हिज ओवन आईज, और अपनी आंखों को टू फिल्ड विद टीयर्स, उसने देखा कि वो भी क्या हो गई है, आंसुओं से भर गई है। तो बेटी को तो थप्पड़ मार के उसने रुला ही दिया, अपनी बेटी के बारे में सोचकर वो खुद भी क्या करने लग गया, रोने लग गया। Ghafoor are you in, हे गफूर क्या तू अंदर है? समबडी क्राइड आउट, कोई व्यक्ति चिल्लाया, इन द यार्ड, कहाँ से, आंगन से। तो कोई व्यक्ति आंगन में आया और चिल्लाया कि क्या गफूर तू घर पे है क्या? द लैंडलॉर्ड्स मैसेंजर, उस जमींदार का जो संदेशवाहक था, हैड अराइव्ड, क्या हो गया था, गफूर के घर पे आ गया। तो जमींदार ने अपना एक संदेशवाहक भेजा है, अपना एक आदमी भेजा है उस गफूर के पास। देखते हैं क्या बात होती है। यस आई एम इन, हाँ मैं अंदर ही हूँ। वाई, क्यों, बोलो क्या काम है? आंसर्ड गफूर बिटरली, गफूर ने बहुत ही कड़वाहट के साथ कहा। Master has sent for you, come, मालिक ने तुम्हें बुलाने के लिए भेजा है या फिर लेकर जाने के लिए भेजा है, चलो मेरे साथ चलो। गफूर को उसके मालिक जमींदार ने क्या किया है, बुलाया है। तो गफूर कहता है I haven't had my food yet, मैंने अभी तक अपना खाना नहीं खाया है। I will come late later, मैं थोड़ा देर बाद में आऊँगा, सेड गफूर, गफूर ने कह दिया। तो मैसेंजर ने जब कहा कि चलो मालिक ने बुलाया है, तो उसने कहा कि मैंने अभी खाना नहीं खाया है, मैं खाना खा लूँ फिर तुम्हारे पास क्या करता हूँ, आता हूँ, ऐसा गफूर ने कह दिया। सच इम्प्रूडेंस, ऐसी जो निर्लजता थी, सीम्ड इंटॉलरेबल, असहनीय लगी टू द मैसेंजर, उस मैसेंजर को, संदेशवाहक को। संदेशवाहक को उस गफूर की बातें पसंद नहीं आई। तो फिर क्या हुआ? इट्स मास्टर्स डॉट ऑर्डर, ये मालिक का आदेश है, to drag you to him, कि मैं तुम्हें घसीट कर उनके पास ले चलूं, and give you a good thrashing, और तुम्हें अच्छी तरह से छड़ी से मार के तुम्हारी पिटाई भी करूं। ही रॉड, वो जो संदेशवाहक था वो क्या करता है, जोर से चीख कर कहता है। तो गफूर ने जब मना किया तो उसने कहा कि मालिक ने कहा है कि तुम्हें घसीट कर ले आऊं यदि नहीं आए तो, और तुम्हें क्या करूं, मैं पीटूं भी साथ में। कॉलिंग द मैन, और उसने उस गफूर को देना शुरू कर दिया अगली नेम्स, गालियां, और गफूर को उस आदमी ने गालियां देना क्या कर दिया, शुरू कर दिया। Ghafoor lost self control, Ghafoor ने आत्मनियंत्रण खो दिया फॉर द सेकेंड टाइम, आज दूसरी बार। और पहली बार तो आत्मनियंत्रण कब खोया था, जब अपनी बेटी अमीना को चांटा मारा था। अब दूसरी बार फिर से वो क्या करता है, अपना आत्मनियंत्रण खोता है। क्या कहता है, वी आर नोबडीज स्लेव, हम किसी के कोई गुलाम नहीं हैं। ही रिप्लाइड, उसने जवाब दिया, रिटर्निंग सिमिलियर कॉम्प्लीमेंट्स, वैसी ही बातें करते हुए जैसा किसने कहा था उस मैसेंजर ने या संदेश वाहक ने। तो जैसी बात में, जैसे तरीके से बात संदेशवाहक ने की, उसने भी वैसे ही कहा कि हम किसी के गुलाम नहीं हैं। वी पे रेंट, हम भुगतान करते हैं, किराया देते हैं, लगान देते हैं, टू लिव here, यहाँ रहने के लिए। I will not go, जाओ अपने जमींदार से कह देना कि वो नहीं आ रहा है। ऐसा गफूर ने उस संदेशवाहक को कह दिया कि तुम जाओ और कह दो कि हम किराया देते हैं और हम किसी के गुलाम नहीं हैं, मैं नहीं आ रहा। बट इन दिस वर्ल्ड, लेकिन ये जो संसार है, it is not only futile, ये ना केवल व्यर्थ है, फॉर द स्मॉल, छोटे लोगों के लिए, टू अपील, निवेदन करना, टू अथॉरिटी, सत्ताशील लोगों का। कोई सामान्य व्यक्ति किसी अधिकारी से यदि निवेदन करे तो ये अपने आप में कोई फायदेमंद नहीं है, क्योंकि बड़े लोग किसी छोटे की सहायता नहीं करते। It is dangerous as well, और इसके साथ साथ इसमें खतरा भी है, किसी से निवेदन करने में अपने आप में क्या है, खतरा भी है। फॉर्चुनेटली, सौभाग्य से, द टाइनी वॉइस, वह छोटी सी आवाज़, सेल्डम रीचेज, हालांकि कम पहुंचती है, बिग ईयर्स, बड़े कानों तक। और ये अच्छा है कि छोटे लोगों की आवाज़ बड़े लोगों तक कम पहुंचती है। और हु नोज, या फिर किसको पता है, व्हाट माइट हैपन, कि क्या हो जाए। यदि बड़े लोगों तक सारी बातें पहुंच जाए तो पता नहीं छोटे लोगों की तो ज़िंदगी ही कैसी नर्क से परिपूर्ण बन जाए, दुविधापूर्ण बन जाए। व्हेन गफूर रिटर्न होम, जब गफूर वापस घर पर आया, फ्रॉम द लैंडलॉर्ड्स, उस जमींदार के घर से, एंड क्वाइटली ले डाउन, और चुपचाप जाकर लेट गया। हिज फेस एंड आईज, उसकी आंखें और उसका चेहरा, वर स्वेलोन, क्या हो चुके थे, सूज चुके थे। तो वो जो मैसेंजर था वो उस गफूर को घसीटते हुए घर पर ले जाता है जमींदार के, और जब गफूर वापस अपने घर पर आता है तो उसकी आंखें और उसका चेहरा क्या था, सूजा हुआ था। इसका मतलब उसकी जम के वहां पे क्या की गई है, पिटाई की गई है।
The chief cause of so much suffering, इतने कष्ट का जो कारण था, वाज महेश, वो महेश था। तो महेश के कारण गफूर की पिटाई हुई है। देखते हैं क्या हुआ। When Ghafoor left that morning, Ghafoor जब अपने घर से निकला था, Mahesh broke loose from his tether, जो महेश था वो अपने रस्से से या अपने खूंटे से खुला गया, भाग गया, एंड एंटरिंग द ग्राउंड्स, और जाकर खेत में घुस गया या उस जगह में घुस गया, ऑफ द लैंडलॉर्ड, जो किसकी थी, लैंडलॉर्ड की, ज़मींदार की। तो महेश अपने खूंटे से तुड़वा कर उस लैंडलॉर्ड की ज़मीन में जाके या उसके, अ, भूमि में जाके घुस गया। हैड ईटन अ फ्लावर्स, वहाँ गया और उसके फूल उसने खा लिए। एंड अपसेट द कॉर्न, और उस अनाज को भी उसने अस्त व्यस्त कर दिया। ड्राइंग इन द सन, जो सूर्य के आकाश में, सूर्य के प्रकाश में क्या हो रहा था, सूख रहा था। तो महेश जमींदार के घर पे चला जाता है, उसके खेत में या फिर उसकी जगह में चला जाता है। वहाँ जाकर वहाँ के जो पुष्प वगैरह, फूल वगैरह थे उनको खा जाता है और साथ में सूखी हुई जो फसल थी उसको क्या कर देता है, वो अस्त व्यस्त कर देता है। व्हेन फाइनली दे ट्राइड, जब अंततः उन जमींदार के लोगों ने कोशिश की टू कैच हिम, उस महेश को पकड़ने की, ही हैड हर्ट, उसने चोट पहुंचा दी द लैंडलॉर्ड्स यंगेस्ट डॉटर, उस लैंडलॉर्ड जमींदार की सबसे छोटी बेटी को, एंड हैड एस्केप्ड, और वहां से बचकर भाग गया। तो महेश ने क्या किया फिर, जब वो वहां से भाग रहा था तो जाते समय जमींदार की जो छोटी बेटी थी उसे भी क्या कर दिया, उसने चोटिल कर दिया। This was not the first time, ये कोई पहली बार नहीं था, दिस हैड हैपेंड कि ऐसा हुआ हो, मतलब गफूर की पिटाई आज कोई पहली बार नहीं हुई है। बट गफूर वाज फॉरगिवन, लेकिन पहले गफूर को माफ़ कर दिया गया था, बिकॉज क्योंकि ही वाज पुअर, क्योंकि वो क्या था, गरीब। पिटाई थोड़ी बहुत हुई पहले, इतनी नहीं हुई क्योंकि उसे माफ़ कर दिया गया था क्योंकि वो गरीब था। If he had come round, यदि वो माफ़ी मांग लेता, and so on other occasions, जैसा कि दूसरे अवसरों पर हुआ, बैग्ड, उसने माफ़ी मांग ली, फॉर द लैंडलॉर्ड्स फॉरगिवनेस, किसकी, उस ज़मींदार से माफ़ करने के लिए। तो पहले के अवसरों में तो उसने ज़मींदार से माफ़ी मांग ली थी कि मुझे माफ़ कर दिया जाए, लेकिन आज उसने क्या कर दिया है, ज़मींदार को सीधा जवाब दे दिया कि मैं किसी का क्या नहीं हूँ, गुलाम नहीं हूँ। तो अंततः उसे ले जाया गया और वहाँ पर ज़बरदस्त उसको पीटा गया। ही वुड प्रोबेबली, वो शायद हैव बीन फॉरगिवन, यदि उसने माफ़ी मांग ली होती तो शायद उसे माफ़ भी कर दिया जाता। बट लेकिन इंस्टेड, लेकिन इसके बजाय ही क्लेम्ड, उसने तो ये दावा कर दिया था, ही पेड रेंट, की वो लगान देता है, and that he was nobody slave, कि वो क्या नहीं है, किसी का गुलाम नहीं है। तो इस प्रकार से ये बातें बोलने के कारण उसे क्या कर दिया गया, वहाँ ले जाया गया।
This was too much for Shibu Babu. ऐसी बातें सुनना शिबू बाबू के लिए बहुत ही ज़्यादा बेइज्जती भरा था। द ज़मींदार, क्योंकि वो वहाँ का ज़मींदार था। टू स्वेलो, ऐसी बातों को क्या करना, ग्रहण कर लेना या फिर सहन कर लेना। तो उस ज़मींदार के लिए ऐसी बातें सहन करना नामुमकिन हो गया। गफूर हैड बॉन्ड, गफूर ने सहन कर ली द बीटिंग, वह पिटाई, एंड टॉर्चर, और वो दुख सहन कर लिए विदाउट प्रोटेस्ट, बिना कोई विरोध किए। जितनी उसकी पिटाई की उस गफूर ने सारी पिटाई चुपचाप सहन कर ली। एट होम, अपने घर पर, टू भी ही ले, वो पड़ा था इन ए कॉर्नर, एक कोने में, विदाउट ए वर्ड, एक बिना कोई शब्द कहे, और अपने घर पर आकर एक कोने में क्या हो गया, वो जाकर चुपचाप गिर गया। हंगर एंड थर्स्ट, जो भूख थी और जो प्यास थी, ही हैड फॉरगोटन, वह भूल चुका था। बट his heart, लेकिन उसका जो हृदय था, वाज बर्निंग, जल रहा था, विद इन हिम, अपने अंदर ही, लाइक द सन आउटसाइड, जिस प्रकार से सूर्य बाहर चमक रहा था। तो बाहर तो सूर्य जल रहा था, जबकि उस गफूर का जो हृदय था वो अंदर ही अंदर जल रहा था। He had kept no count, अरे उसे तो पता भी नहीं चला, ऑफ how time passed, कि समय कैसे बीत गया। और उसे तो वास्तव में तब पता भी नहीं चला कि वास्तव में समय कब बीत गया। और समय बीतने पर क्या हुआ, he was suddenly shaken out, वो अचानक झनकृत हो गया, ऑफ his listlessness, उसकी निर्जीवता से, by the shriek of a girl, जब उसने किसी लड़की की क्या सुनी, चीख। तो वो निर्जीव अवस्था में पड़ा था, लेकिन अचानक उसकी जो निर्जीव अवस्था है वो सजीव में पहुँच जाती है, वह अचानक जाग जाता है जब उसने किसी लड़की की क्या सुनी, चीख सुनी। अब लड़की कौन हो सकती है, उसकी बेटी। शी वाज पॉस्ट्रेट, वो तो दंडवत पड़ी थी या सीधी पड़ी थी ऑन द ग्राउंड, जमीन के ऊपर। वो लड़की उसकी जमीन के ऊपर क्या हो गई थी, गिर गई थी। द पीचर, और वो घड़ा, which she had been carrying, जिसे वो लेकर आई थी, ममल डाउन, टमल डाउन, वो क्या हो गया था, धड़ाम से नीचे गिर गया था। तो वो भी गिर गई और उसके हाथ में जो घड़ा था वो भी नीचे गिर गया। And Mahesh was sucking up, और महेश चूस रहा था द वाटर, उस पानी को, as it flowed on the earth, जब वो किसके ऊपर गिरा था, जमीन के ऊपर। तो फर्श के ऊपर जो पानी गिरा हुआ था उसे जो महेश, जो बैल था वो क्या कर रहा था, उसे पी रहा था। Gafoor was completely out of his mind, जो गफूर था उसका मानसिक नियंत्रण पूर्ण रूप से छूट गया, हट गया, उसे बहुत गुस्सा आ गया। और गुस्सा आने के बाद में विदाउट वेटिंग अनदर मोमेंट, बिना एक क्षण का भी इंतजार किए, ही सीज्ड, उसने पकड़ लिया, द प्लो हेड, उस अपने हल का जो मुठ था उसे, ही हैड लेफ्ट यस्टरडे, जो वह पिछले दिन ही छोड़कर गया था, फॉर रिपेयर, तैयार करवाने के लिए, सुधरवाने के लिए। उसने अपने हल की मुठ को पकड़ा और जो उसने कल ही अपने घर पर रखा था कि वो सुधरवाएगा। And with his both hands, और अपने दोनों हाथों की ताकत से, स्टक it वॉलेंटली, वह जोर से उसे मार देता है, on the bent head of Mahesh, उस नीचे गर्दन झुकाए हुए महेश की सिर पर। और महेश जिसने नीचे अपना सिर कर रखा था, गफूर ने उस हल को उठाया और उस महेश के सिर पर जोर से क्या कर दिया, मार दिया। ओनली वंस, केवल एक बार, महेश अटेम्प्टेड, महेश ने कोशिश की टू रेज his head, अपने सिर को उठाने की, बट इमीडिएटली, लेकिन तत्काल, his starving, उसकी भूख से तड़पती हुई लीन बॉडी, कमजोर शरीर, स्टैगर्ड टू द ग्राउंड, लड़खड़ाते हुए क्या हो गया, जमीन पर गिर गया। तो उसको चोट मारी तो महेश ने कोशिश की अपने सिर को उठाने की, लेकिन वो भूख से इतना प्रताड़ित था और उसकी, उसका शरीर इतना कमजोर था कि वो लड़खड़ाकर जमीन पर गिर गया। ए फ्यू ड्रॉप्स, कुछ बूंदे ऑफ ब्लड, खून की, रोल्ड डाउन, नीचे लुढ़कने लगी, फ्रॉम हिज ईयर्स, उसके कानों से। और महेश जो बैल था उसके कानों से खून की बूंदें क्या हो गई, निकलने लगी। हिज होल बॉडी, उसका शरीर पूरा, शूक वंस, एक बार हिला, और टू या फिर दो बार हिला, and then stretching the fore and hind legs, और उसने आगे और पीछे के जो पैर थे उनको पसार दिया, as far as they would reach, जितनी दूर तक वो क्या हो सकते थे, पसर सकते थे। तो अंततः उसका जो शरीर है वो अकड़ जाता है और उसके हाथ पैर के, सॉरी, उस बैल के जो दोनों आगे और पीछे के जो पैर थे वो क्या हो जाते हैं, आ, पसर जाते हैं उतनी दूर तक जितनी दूर तक वो पसर सकते थे। महेश फेल डेड, और अंततः महेश क्या हो जाता है, नीचे गिर जाता है और मर जाता है। What have you done father, हे पिताजी आपने क्या कर दिया। Our Mahesh is dead, हमारा महेश मर गया है। अमीना बर्स्ट आउट वीपिंग, जो अमीना है वो जोर जोर से रोने लगी। अमीना ने रोते हुए कहा कि पिताजी आपने उस महेश को मार दिया, उसके सिर पर मारकर उसे मार दिया है, वो मर गया है, आप पिताजी आपने ऐसा क्या कर दिया है। गफूर did not move, Ghafoor हिला भी नहीं, नोर आंसर हर, और ना ही उसने कोई जवाब दिया। ही रिमेन्ड स्टेयरिंग, वो तो घूरता रहा, विदाउट ब्लिंकिंग, अपनी आंखों को बिना झपकाए, at the pair of motionless beady black eyes, उन एक जोड़े, एक जोड़े काली आंखों को जो कि लग रही थी किसके समान, माला के मोतियों के समान, जो स्थिर थी, हिल नहीं रही थी। तो महेश की जो आंखें थी वो बिल्कुल स्थिर हो गई, काली थी और किनके समान लग रही थी, किसी माला के मोती के समान। उनको वह गफूर क्या करता है, देखता ही रहता है। Before two hours were out, इससे पहले कि दो घंटे भी बीतते, the tanners living at the end, अरे वे चर्मकार जो कि एक कोने पर रहते थे ऑफ द विलेज, गांव के, केम क्राउडिंग इन, वो सारे इकट्ठे होकर आए, एंड कैरिड ऑफ महेश, और महेश को ले गए, ऑन द बम्बू पूल पॉल, एक बांस के पॉल पर या खंबे पर रखकर। तो एक बड़ा सा बांस लेकर आए और उसके बांध कर वो महेश को ले गए। चर्मकार यहाँ पे उन लोगों के बारे में बात हो रही है जो मरे हुए जानवरों की चमड़ी निकालते हैं।
शडरिंग एट the sight, उस दृश्य को देखकर कांप गया, ऑफ द शाइनिंग नाइव्स, वो जो चमकीले चाकू थे, इन देयर हैंड्स, उनके हाथों में, और उन चर्मकारों के हाथ में चमकीले चाकुओं को देखकर जो गफूर था वो बिल्कुल एक तरह से कांप गया। Ghafoor closed his eyes, Ghafoor ने अपनी आंखों को बंद कर लिया, बट did not speak, लेकिन उससे, उसके मुंह से कोई आवाज़ नहीं निकली। द नेबर्स, आस पड़ोस के जो पड़ोसी, पड़ोसी थे, इन्फॉर्म्ड हिम, उन्होंने उस गफूर को यह सूचना दी, that landlord had sent for Tarak Ratna, कि जो जमींदार है उसने तारक रत्न को बुलाया है, टू आस्क फॉर एडवाइस, सलाह लेने के लिए। तो तारक रत्न को बुलाया गया है जमींदार के द्वारा, कुछ सलाह उसको लेनी है। क्या सलाह थी? How would Ghafoor पे, कि गफूर कैसे भुगतान करेगा, फॉर द पेनेंस, उस पश्चाताप का, which the killing of a sacred animal demanded, जो किसी एक पवित्र जानवर को मारने के बाद में किया जाता है। तो जैसा कि गफूर ने उस बैल को मार दिया था, बैल को एक पवित्र जानवर माना जाता है, उसने उसे मार दिया है, तो अब उसे पश्चाताप के रूप में क्या करना पड़ेगा, इसी के लिए ब्राह्मण तारक रत्न को क्या किया गया है, जमींदार के द्वारा बुलाया गया है। Ghafoor made no reply to these remarks, Ghafoor ने उन लोगों की बातों का कोई जवाब नहीं दिया। बट रिमेन्ड स्क्वेटिंग, वो तो उकड़ू बैठा रहा। With his chin resting on his knees, अपने घुटनों पर अपने ठुड्डी को रखकर और अपने सिर को अपने घुटनों में देकर वो चुपचाप वहां बैठा रहा। Amina dear come let's go, हे अमीना बेटी चलो आओ चलते हैं, सेड गफूर, गफूर ने कहा, राउजिंग his daughter, अपनी बेटी को उठाते हुए, at the dead of night, मध्य रात्रि में अपनी बेटी को गफूर ने रात मध्य रात्रि को उठाया और कहा कि आओ बेटी हम यहाँ से क्या करते हैं, चलते हैं। She had fallen asleep in the yard, जो लड़की थी वो आंगन में सो रही थी। वेहर फादर, उसने पूछा हे पिताजी आप कहाँ जा रहे हैं, कहाँ लेकर जाएंगे। She asked rubbing her eyes, उस लड़की ने अपनी आंखों को पोंछते हुए कहा क्योंकि उसे बहुत नींद आ रही थी। तो पिता कहता है टू वर्क, काम करेंगे, at the jute mill, jute की मिल पर, फैक्ट्री में, इन द फुलबरे, जो कि कहाँ है, फुलबरे में, सेड द फादर, पिता ने कहा। तो पिता ने कहा कि फुलबरे हम चलेंगे और वहाँ पर जो जूट की मिल है, जूट की जो फैक्ट्री है, वहाँ जाकर हम काम करेंगे। The girl looked at him, उस लड़की ने अपने पिता की तरफ देखा, इनक्रेडसली, अविश्वसनीय दृष्टि से, जैसे उसे अपने पिता की बात पर विश्वास नहीं हो रहा हो। थ्रू ऑल his misery, अपनी पूरी गरीबी के या दुखदाई समय में, ही हैड डिक्लाइंड, उसने मना कर दिया था, टू गो टू फुलबरी, कि मैं फुलबरी कभी भी नहीं जाऊंगा। उसकी बेटी ने उसे कहा था कि वहाँ जाने के लिए, लेकिन गफूर ने हमेशा ही वहाँ जाने से मना कर दिया। क्या कहा? नो रिलीजन, क्योंकि वहाँ पर कोई धर्म नहीं है, नो रेस्पेक्ट, किसी प्रकार का कोई आदर नहीं है, no privacy for woman folk there, और वहाँ पर औरतों की इज्जत भी नहीं होती है, इस वजह से हम फुलबरे नहीं जाएंगे। ऐसा गफूर ने हमेशा कहा कि वहाँ पे कोई धर्म नहीं है, कोई सम्मान नहीं है और औरतों की तो वहाँ बिल्कुल भी इज्जत नहीं होती।
She had often heard him say, ये अक्सर बातें उसका पिता गफूर अपनी बेटी अमीना से कहा करता था। लेकिन आज गफूर कहता है हरी अप, जल्दी करो my child, हे मेरी बच्ची, we have a long way to go, हमें बहुत लंबा रास्ता जाना है। सैड गफूर, गफूर ने कहा। गफूर ने अपनी बेटी से कहा कि जल्दी करो, हमें बहुत दूर जाना है, बहुत लंबे रास्ते को नापना है या चलना है। अमीना वाज गोइंग, अमीना जा रही थी, टू कलेक्ट, लेने, द ड्रिंक बाउल, वह पानी पीने का कटोरा, and her father's brass plate, और अपने पिता की पीतल की जो प्लेट थी उसे। तो बेटी गई, जा, जा रही थी अपने पिता की ब्रास प्लेट, वो पीतल की प्लेट और साथ में पानी पीने का कुछ बर्तन लाने। तो पिता कहते हैं लीव देम अलोन, उन्हें वहीं रहने दो डार्लिंग, हे प्रिय, they will pay for the penance, वो तो पश्चातापपूर्ण चीज़ रहेगी पीछे, फॉर महेश, जो मैंने मार दिया है महेश को, वह उसका मुआवजा है। सेड गफूर, गफूर ने कहा। उसने कहा कि मैंने महेश को मार दिया तो ये जो पीतल की प्लेट है वो रख लेगा कौन, जमींदार, जिससे कि मेरा जो बकाया है वो क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा या उसे मिल जाएगा। In the dead of the night, उस रात्रि के अंधेरे में, गफूर सेट आउट, गफूर रवाना हो गया, होल्डिंग his daughter, अपनी बेटी को पकड़कर, बाय the hand, उसके हाथ से, और अपनी बेटी को हाथ से पकड़कर जो गफूर था वो वहाँ से चला जाता है। He had nobody to call his own, उसके पास कोई भी ऐसा नहीं था जिसे वो अपना कह सके, इन द विलेज, उस गांव में, उस, उस गांव में ऐसा कोई नहीं था जिसे वो अपना कह सके, अपने परिवार का कह सके। He had nothing to say to anyone, क्योंकि उसको किसी से कुछ भी नहीं कहना था। गफूर अकेला ही वहाँ पर रहता था। क्रॉसिंग द यार्ड, उस आंगन को पार करते हुए, व्हेन ही रीच्ड, जब वो पहुंच गया, द एकेसिया, उस बबूल के पेड़ के पास, ही स्टॉप्ड स्टॉक स्टिल, वह चुपचाप वहां खड़ा रहा, and burst out cry loudly, और जोर से एक बार चीखा। उस बबूल के पेड़ के पास पहुंचा जहां पे महेश खड़ा रहता था, बंधा रहता था, और वहां जाकर एक जोर से चीख वो मारता है। क्या कहता है? अल्लाह, हे भगवान, ही सेड, उसने कहा, राइजिंग हिज फेस, अपने चेहरे को उठाते हुए, टुवर्ड की तरफ, द ब्लैक स्टार, उस काले और तारों से परिपूर्ण स्पेंगल्ड स्काई, उस आकाश की तरफ, और तारों से परिपूर्ण उस आकाश की तरफ वो क्या करता है, अपने चेहरे को उठाकर कहता है। क्या कहता है? पनिश मी, मुझे सजा दो, as much as you like, जितना तुम्हें चाहे उतना। महेश डाइड, महेश मर गया, with thirst on his lips, अपने होठों पर प्यास लिए। आप चाहे मुझे कितनी भी सजा दो, लेकिन जो महेश था वो प्यास को अपने होठों पर लेकर मर गया, मतलब प्यासा ही मर गया। Nobody left the tiniest bit of land, किसी ने थोड़ी बहुत ज़मीन भी नहीं छोड़ी, फॉर हिम, उस बैल के लिए, टू फीड ऑन, जिसके ऊपर मैं उसे चरा सकूं। प्रे, मैं भगवान तुमसे प्रार्थना करता हूँ, नेवर फॉरगिव दोज, उन लोगों को कभी माफ़ नहीं करना, देयर गिल्ट, और उनके उन बेकार गलत कार्यों को भी कभी माफ़ करना, उनके दोषों को माफ़ मत करना। Who never let him eat, जिसने उन्हें जिन्होंने उसे बिल्कुल खाने नहीं दिया the grass वह चारा, नोर ड्रिंक द वाटर, और ना ही वो पानी पीने दिया, you have given, जो तुमने मानव प्राणियों को दिया है। तो गफूर ईश्वर से प्रार्थना करता है कि तुम उन लोगों को ज़रूर सज़ा देना जिसने उस बेचारे जानवर को मरने के लिए छोड़ दिया, उसे पानी नहीं पीने दिया और इतनी सी ज़मीन भी नहीं दी कि जिसके ऊपर वो अपना पेट भर सके। तो इस प्रकार से अंततः जो बैल है वो प्यास के मारे, भूख के मारे मर जाता है और जो गफूर है वो एक जगह से दूसरी जगह जाने पर मजबूर हो जाता है। तो ये आपका लेसन था। यदि पसंद आया हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं नए लेसन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।